अज आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुती सिंपल एंट टेस्टी ब्रेक्वस्ट रेस्पी लेकर आई हूँ आप अपने गरपे से ज़रूर ट्राइ करेगा और कैसा लगा मैंसे कमेंट करके ज़रूर बिताईगा मैं ऐसे सिंपल एंट इस्टी रेस्पी आप लोगों के लिए लातित होंगी इसलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और पास वाले बेल बेटन को भी प्रेस कर लिजिए ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन एप के पास चला जाए तो फ्रेंड्स आज मैंने आप लोगों के लिए एक इंस्टेंट ब्रेकफस्ट रेस्पी लेकर आई हूँ और ये ब्रेकफस्ट को मैंने ब्रेट से बनाया है बहुत ही सिंपल बहुत इजी रेस्पी है आप अपने घर पे से जरूर ट्राई करना और कैसा लगा मुझे जरूर कमेंट करके बताना तो फ्रेंड्स ये जस्ट पांच मिनट में ही हमारा नास्ता बन के तयार हो जाता है ब्रेट से और ये खाने में बहुत अच्छा बहुत टेस्टी लगता है तो चली देख लेते हैं इस नास्ते को बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पर लिया है तीन मेडियम साइज का स्लाइस ब्रेट और हमने यहाँ पर कुछ सरसो के दाने, कुछ सौफ के दाने और एक छोटा साइज का टमाटो, अनियन और एक ग्रिंचिली और थोड़ा सा धनिया का पता और हमें चाहिए नमक और हल्दी पाउडर और हमें चाहिए घी और हमें चाहिए ओल तो सबसे पहले हम एक पैन में थोड़ा सा घी दे देंगे और घी में हम तीनों ब्रेट को अच्छे से सेख लेंगे मैंने आपर घी से सेखा है, आप चाहें तो इसे बटर और ओल में भी सेख सकते है बट घी से इसका फ्लेबर बहुत अच्छा आता है ब्रेट हमारा सेख गया है तो हम एक पैन में पहले दो बड़ा चमच ऑईल ले लेंगे इसके बाद हमारा कटा हुआ अनियन और एक छोटे सा इच का हमने ग्रीन चिली लिया है तो आपको अगर तीखा ज्यादा पसंद हो तो आप ज्यादा हर इमेर चिसमें एट कर सकते हैं और हमने यहाँ पर सेखा हुवा ब्रेट को चोटे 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 टुग्रों में काट लिये हैं देखिए अनियन हमारा हलका सा फ्राई हो चुका है तो हम इसे एक्साइट कर लेंगे और ओयल में हम थोड़ा सा सरसो के दाना आड़ करेंगे तो तेल में हमने राई दे दिया है थोड़ देर के लिए इसे चटकने देंगे और अनियन के साथ मिक्स करके इसे अच्छी से फ्राई कर लेंगे तो देखिए अनियन हमारा फ्राई हो चुका है इस वक्त हम टमैटो अट कर देते हैं इसमें और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और हम इस वक्त इसमें एड़ करेंगे हल्दी पाउडर और नमक तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर यूज़ किया है और नमक भी हमने आधी छोटी चम्मच लिया है नमक अपने स्वाद अनुसार एड़ करें इस वक्त हम इसमें डाल देंगे थोड़े से सौफ के दाने इससे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक मिनट के लिए मसाला को अच्छे से फ्राइ कर लेंगे एक मिनट फ्राइ होने के बाद हम इसमें हमारा सेका हुआ जो ब्रेट हमने चोटी चोटी पीसिस में काट लिये हैं उस ब्रेट को एड़ कर देते हैं इसमें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अनियन और टोमाटो के साथ ब्रेट को और हम इसमें थोड़ा सा धनिया का पत्ता अट कर रहे हैं सारे चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और गैस का फ्लेम को आफ कर देते हैं तो फ्रेंड्स हमारा नास्ता जो है वो बनके बिल्कुल तियार है आपने देखा कितना कम समय में हमारा ब्रेट से बना हुआ ब्रेकफस्ट रेडी हो चुका है तो चलिए अब इसे सर्फ कर लेते हैं यह देखे फ्रेंड्स हमारा ब्रेट से बना हुआ इंस्टेंट ब्रेकफस्ट बनके बिल्कुल तियार है तो फ्रेंड्स आप अपने घर पे इसे जरूर ट्राइ करीगा अगर अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ओविसली खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है तो एक बार जरूर ट्राइ करीगा अपने घर पे मैं ऐसे सिंपल एंटेस्टी रेसिपी आप लोग के लिए लाती रहूंगी तो चलिए आज के लिए बस इतना ही मैं फिर आप लोगों से एक नई रेसिपी के साथ मिलूंगी तब तब के लिए बाबाई एंटेक केर